Hello everyone, this is Manmohan Tiwari and your channel financial pandit. एक नए वीडियो के साथ मैं फिर आया हूँ। हर एक दिन Mutual fund और इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड आपके लिए वीडियो लेके आता हूँ। वाकई में आप चाहते हो वीडियो का अपडेशन सबसे पहले मिले, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, लाइक और शेयर करना ना भूलो। आज के वीडियो में क्या स्पेशल होगा, आज मैं किसी Mutual fund से रिलेटेड बात नहीं करूंगा। आज तीन पॉइंट पे आपके सामने मैं डिस्कशन करूंगा। सबसे फर्स्ट पॉइंट आपके सामने रखता हूं। बहुत दिनों से मैं नोटिस कर रहा हूं कि कुछ एक ऐसे कमेंट्स हैं जो मेरे नाम से, it means कि financialpandit के नाम से कमेंट बॉक्स में यहाँ पे किए जा रहे हैं, it means comment किए जा रहे हैं। बहुत ऐसे इन्वेस्टर हैं, बहुत ऐसे व्यूअर हैं जो कंप्लेन भी कर रहे हैं कि सर आप यहाँ पे कैसा रिस्पॉन्स दे रहे हो, कैसे कमेंट कर रहे हो, जो एक्सेप्टेबल नहीं है। और जब मैंने जांच पड़ताल किया तो मुझे देखने को मिला कि एग्जैक्टली यहाँ पे financialpandit के नाम से बहुत ऐसे fraud कमेंट देखने को मिले हैं। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे जो मनोज सोनी जी हैं ये पूछ रहे हैं, we can do with different S I P date in multiple of 2500 each, I one done one more before 7 month. तो यहाँ पे financialpandit के नाम से एक कमेंट आ रहा है, thanks for watching, send a direct message for info and guidance, WhatsApp below. ये जो नंबर है ये यहाँ का नंबर नहीं है, ये out of country, it means कि आपको या तो यूएस का नंबर देखने को मिलेगा या फिर आपको यहाँ पे कनाडा का नंबर देखने को मिलेगा। और ये जो financialpandit के नाम से जो कमेंट आ रहे हैं, और यहाँ पे आपको बार-बार कुछ अलग-अलग नंबर से यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर देखने को मिलेगा। चलिए मैं एक दूसरा कमेंट भी आपके सामने रखता हूँ। यहाँ पे सौरभ सिंह जी लिखते हैं, सर मैंने गिरावट पे पचास के का लमसम कर दिया है, मेरे 3 एसआईपी चल रहे हैं 9 के के। तो यहाँ पे financialpandit के नाम से एक कमेंट आता है, same comment, thanks for watching, send a direct message for the info and guidance, WhatsApp below. देखो आप कभी भी अगर ऐसे कमेंट पे जा रहे हो, एग्जैक्टली अगर financialpandit के कमेंट पे जा रहे हो तो आप ज़रूर चेक करें कि नाम के साथ आपको हाईलाइटेड दिख रहा है कि नहीं। It means कि जैसे देखो यहाँ पे अशोक कुमार पांडे जी ने हैप्पी रिपब्लिक डे एक कमेंट किया है, उसके नीचे ठीक मैंने भी हैप्पी रिपब्लिक डे मेंशन किया है। और ये आप देख सकते हो हाईलाइट है, जो financialpandit का जो नाम है वो हाईलाइट है, तो आप इस पे भरोसा कर सकते हो, ये ऑथराइज चैनल है। जबकि आप दूसरे कमेंट में देखोगे तो उस नाम पे कोई भी हाईलाइट यहाँ पे नहीं दिख रहा है। It means कि जो ये चैनल है ये वाकई में कोई ना कोई fraud से जुड़ा हुआ है। आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए। देखो मैं कई बार इन्वेस्टर को बताया है कि जब भी आप मेरे से जुड़ रहे हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के व्हाट्सअप नंबर से ही जुड़े, कहीं और से आप नंबर ना कलेक्ट करें। पिछले 2 दिन और 3 दिन में एक कंप्लेन मेरे पास ये भी आया है कि एग्जैक्टली यहाँ पे मैंने पेमेंट कर दिया है आपको और वाकई में जो सर्विसेज चाहिए मेरे को नहीं मिला है। और जब मैंने इसका जांच पड़ताल किया तो पता चला कि एग्जैक्टली कई ऐसे कमेंट हैं, इस कमेंट के थ्रू यहाँ पे व्यूअर को थोड़ा सा डाइवर्ट किया जा रहा है, यहाँ पे कोशिश किया जा रहा है कि किसी ना किसी तरह व्यूअर से कुछ यहाँ पे पेमेंट रिसीव करें।
देखो, मैं इन्वेस्टर को बताना चाहता हूँ, 9 जनवरी से मैं कुछ प्लान इन्वेस्टर के लिए लेके आया था। Gold Plan, Diamond Plan और Premium Plan. इस प्लान के अंदर बहुत सारे ऐसे फैसिलिटी इन्वेस्टर के लिए है। और व्यूअर्स को ये भी बताया था कि हमेशा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके ही व्हाट्सअप नंबर को कलेक्ट करें और उस नंबर के थ्रू ही व्हाट्सअप करें। देखो, कमेंट बॉक्स में मैं कभी भी किसी व्यूअर्स और कभी इन्वेस्टर को अपना अकाउंट नंबर शेयर नहीं करता हूँ और ना ही मैं वहाँ पे कोई व्हाट्सअप नंबर शेयर करता हूँ। तो आप ऐसे fraud से बच के रहें। हालांकि मैंने इस नाम को ब्लॉक कर दिया है, लेकिन फिर भी आपको ये देखने को मिले एग्जैक्टली ऐसे मैसेज को और ऐसे कमेंट को इग्नोर करें। तो जब भी मेरे से जुड़ना चाहें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके पूरा डिटेल चेक करें और वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। वहाँ से जो आपको नंबर मिलेगा उस नंबर के व्हाट्सअप के थ्रू जुड़ सकते हैं। चलिए अब दूसरा पॉइंट रखता हूँ। दूसरा पॉइंट क्या है, मैंने कुछ दिन पहले Mirae Asset emerging blue chip fund को लेके यहाँ पे एक वीडियो शेयर किया था। वीडियो में मैंने बताया था कि exactly Mirae Asset emerging blue chip fund का परफॉर्मेंस कमज़ोर नहीं है। मैंने शुरुआती दौर में भी उस वीडियो में ये बात रखा था कि ये Mutual fund का परफॉर्मेंस वीक नहीं है। वीडियो जब फिनिश होने वाला था उस समय भी मैंने ये बात रखा था कि Mirae Asset emerging blue chip fund कमज़ोर नहीं है, लेकिन किन कारणों से ऐसे Mutual fund से बाहर निकलने के लिए मैंने कहा था, वो रीज़न बहुत ऐसे इन्वेस्टर हैं जो समझ नहीं पाए। और बहुत ऐसे इन्वेस्टर का कमेंट आया कि सर Mutual fund का परफॉर्मेंस तो काफ़ी अच्छा है, फिर भी बाहर निकलने के लिए कह रहे हैं। अगर आप लमसम नहीं करना चाहते, एग्जैक्टली आप अपने एस I P amount को नहीं इंक्रीज करना चाहते हो, तो आपके लिए Mirae Asset emerging blue chip fund बेहतर है। मैं आपके बात से एग्री करता हूं अपने कैटेगरी में और वाकई में उस एएमसी का सबसे बेहतरीन फंड है। जो मैंने आपके पास बात रखा था वो बात भी गलत नहीं है। तो इन्वेस्टर को समझना पड़ेगा कि क्यों मैंने Mirae Asset emerging blue chip fund को बाहर करने के लिए कहा था। अब तीसरे पॉइंट पे बात करते हैं। यहाँ पे कुछ दिनों से मार्केट में गिरावट देखने को मिल रहा है। It means market में दबाव है। कहाँ साठ इकसठ हज़ार मार्केट था कुछ दिन पहले और आज जो मार्केट आपको देखने को मिल रहा है आप देख सकते हो ऑलमोस्ट थ्री थाउजेंड के ऊपर का गिरावट देखने को मिल चुका है। अब बहुत ऐसे इन्वेस्टर हैं जो बहुत ज़्यादा पैनिक हो गए हैं कि यार मेरे पोर्टफोलियो में तो तीस हज़ार का नुकसान है, मेरे पोर्टफोलियो में तो पच्चीस हज़ार का नुकसान है। और वैसे में वो कमेंट बॉक्स में हमेशा पूछते रहते हैं, सर क्या डिसीजन लें, क्या यहाँ से हम बेच करके निकल जाएं। मैं कमेंट बॉक्स में काफ़ी रीड करता हूँ और पता चलता है कि कई ऐसे कमेंट हैं जो financialpandit के नाम से वहाँ पे ऐड किए जाते हैं, जबकि मैंने कभी भी कमेंट नहीं किया। एग्जैक्टली मैं बार बार बोलता हूँ, जब भी आप कोई financialpandit के नाम से कोई कमेंट देखें तो ज़रूर चेक करें कि क्या वो जो चैनल है वो ऑथराइज है कि नहीं, हाईलाइटेड है कि नहीं। बहुत ऐसे केसेस देखने को मिले हैं जो financialpandit के नाम से कुछ भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करते जा रहे हैं। और ऐसे में मैंने ये नोटिस किया कि एग्जैक्टली इन्वेस्टर को एडवाइस किया गया है कि आप अभी बेच कर निकल जाएं, यहाँ पे बहुत बड़ा गिरावट होने वाला है।
मैं इन्वेस्टर को यहाँ पे बताना चाहता हूँ, ऐसे वैसे कमेंट पे डिपेंड ना होइए। हालांकि मैंने वैसे कमेंट को ब्लॉक कर दिया है और आगे भी अगर ऐसे कमेंट आएंगे तो एग्जैक्टली मैं उसको ब्लॉक करूंगा। फिर भी अगर आपके कमेंट के नीचे कोई ऐसा कमेंट आता है तो उस पर ईजिली बिलीव ना करें। बहुत ऐसे इन्वेस्टर हैं जिन्होंने गिरावट के साथ बहुत ऐसे Mutual fund को बेच दिया, उनको काफ़ी नुकसान हुआ। मैं पिछले सात और आठ दिनों से इन्वेस्टर को यही एडवाइस कर रहा हूं कि आपको बेचना नहीं है, मार्केट से निकलना नहीं है, ये बुरा टाइम नहीं है, ये अपॉर्चुनिटी का टाइम है, इसमें आपको और ख़रीदारी करनी है, बिकवाली नहीं करनी है। लेकिन कुछ एक कमेंट के चलते इन्वेस्टर ने कई ऐसे Mutual fund को बेच दिया। वाकई में देखो, कमेंट बॉक्स में कुछ भी कमेंट डालते हो और आपके नीचे कोई भी कमेंट आता है, आप उस कमेंट पे हंड्रेड परसेंट डिपेंड ना हो। रिसर्च अपना ज़रूर करो। और हाँ, अगर वाकई में आप फिर भी कंफ्यूज हो तो आप मेरे से जुड़ सकते हो। मैंने कई बार बोला है कि आप मेरे से जुड़ सकते हो। आप अगर सिंपल क्वेरी करोगे कि एग्जैक्टली इस Mutual fund से बाहर निकलें या फिर बने रहें तो मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो ये तीन पॉइंट थे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। मैं लगातार देख रहा था कमेंट बॉक्स में कुछ ऐसे इंसिडेंट और एक्सीडेंट हो रहे हैं जिसके चलते हमारे फैमिली का नाम ख़राब हो सकता है और इसलिए मेरे को ये वीडियो आपके सामने रखना पड़ा। मुझे आशा है कि आप इस बात को समझेंगे। और हाँ, अगर आपको कभी ऐसा कमेंट दिखे financialpandit के नाम से तो ज़रूर मेरे को आप यहाँ पे इन्फॉर्म कर सकते हैं। हालांकि मैं यहाँ पे रेगुलर चेक करूँगा और ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन देखने को मिला, ऐसा कोई भी मैसेज financialpandit के नाम से जो कि मैं रिप्लाई नहीं कर रहा हूँ, मैं वैसे मैसेज को ब्लॉक कर दूंगा। मुझे आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से आप बहुत कुछ समझे होंगे और आप इस पे अमल भी करेंगे। तो ये था आज का वीडियो। इस वीडियो से रिलेटेड आपके माइंड में कोई क्वेरी हो, बेझिझक कमेंट बॉक्स में आए, क्वेरी जनरेट करें। आने वाले टाइम में बहुत सारी वीडियो लेके आऊँगा। एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तो अभी स्टार्ट करें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।